अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Chaal. Rubab जो कि लॉन में काम कर रही थी, कमरे में आई तो काफ़ी दर्द में थी। तभी सिकंदर ने पूछा क्या हुआ, तो बता देती है कांटा चुभा है। अब सिकंदर उसका हाथ देखता है तो कांटा उंगली के अंदर धंसा हुआ था। तो ऐसे में सिकंदर कहने लगा दर्द हो रहा है ना, कांटा चुभने से इतना दर्द नहीं होता जितना अंदर रह जाने से होता है, जितनी अजियत होती है। और तुम सोचो कि जब से तुम मेरी ज़िंदगी में दाखिल हुई हो मैं किस अजियत से गुजर रहा हूँ। यही अजियत शायद तुम्हें अभी फ़ील हो रही हो इस कांटे के चुभने से। रुबाब को तो गुस्सा आ गया, अपना हाथ सिकंदर के हाथ से छुड़वाने लगी तो सिकंदर भी ज़बरदस्ती हाथ पकड़ते हुए कांटा निकाल देता है और यहाँ से चला गया। रुबाब तो सिर्फ सिकंदर को देखती रही। अब फिर दूसरे ही दिन रुबाब जब फ्रेश होकर आई, शावर लेकर आई तो सिकंदर की नज़र पड़ी, एकदम से बस उसे देखता ही रहा। बेशक मर्द औरत का हुस्न देखकर वहीं पर ढेर हो जाता है और ये हकीकत है। आज तो सिकंदर एक पल के लिए जैसे सारी नाराज़गी भूल गया, जैसे उसे कुछ भी याद नहीं सिवाय रुबाब के। वो आगे बढ़कर रुबाब से बात करना चाहता है, उसे अपने पास बिठाकर घंटों देखना चाहता है, लेकिन रुबाब है कि उसे लिफ्ट ही नहीं कराती। ऐसे में सिकंदर भी होश में आ जाता है और फिर अपनी शर्ट्स पकड़ते हुए ऑफिस के लिए तैयार होने लगता है। तभी मालूम पड़ा कि जो शर्ट पहन कर जानी है वो तो प्रेस नहीं। तो रुबाब को बुलाते हुए कहने लगा, रुबाब ये ज़रा प्रेस कर दो। रुबाब को तो बहुत गुस्सा आया, बाकी शर्ट्स को बजाय कैबिनेट में रखे वहीं बेड पर फेंक देती है और वाइट शर्ट को सिकंदर के हाथ से पकड़ लेती है, लेकिन फिर उसी वाइट शर्ट को सीजर से काट देती है, फेंक देती है कि रुबाब करेगी भला तुम्हारे कपड़े प्रेस, ऐसा नहीं हो सकता। अब thank God के यहाँ पर सबीन पुप्पो नहीं, वरना ये शर्ट फटने का इल्ज़ाम भी सबीन पुप्पो पर ही लग जाता। अभी तो रुबाब को कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा कि सिकंदर को आखिर क्या बताए। दूसरी तरफ सबीन अपने भाई को फ़ोन करके सब क्लियर करती है कि उसके और शौकत के दरमियान में ऐसी कोई बात नहीं जैसा भाभी समझ रही है, अलीना समझ रही है। तो समी कहने लगा मुझे तुम पर यकीन है, तुम वापस आ जाओ, ऐसी कोई बात नहीं, तुम्हारी वजह से हमारे घर में कभी लड़ाई नहीं होगी। लेकिन सबीन फ़िलहाल वापस नहीं आना चाहती, क्योंकि अब भाभी भी उसकी तरफ जाकर इल्ज़ाम कशी कराई तो अब भला वो वापस कैसे आए। दूसरी तरफ फ़र्रुख की ज़िंदगी में तो एक और भारी असामी आ गई। यूएसए से ये जो लड़की आई थी फ़र्रुख की ज़िंदगी में, तो इसने तो फ़र्रुख को रुबाब को भी भुला दिया, क्योंकि रुबाब से ज़्यादा अमीर फ़र्रुख को मिल गई।
फर्रुख
को लगता है कि इसे अपने जाल में फंसाएगा और फिर इसी के ज़रिए फुर्र करके अमेरिका पहुंच जाएगा और वहाँ का सिटीज़न बन जाएगा। फ़र्रुख ने तो जैसे सोच रखा है उसे लगता है वैसा ही होता जाएगा। तभी तो वो रुबाब को इग्नोर करना शुरू हो चुका है, उसकी कॉल्स भी पिक नहीं करता और कभी कॉल पिक करके जल्दी जल्दी में बात करता है, मैं बहुत बिजी हूँ, ऑफिस में हूँ, अभी बात नहीं कर सकता। ऐसे में जब वो रुबाब को इग्नोर करता ही जाएगा तो तभी तो रुबाब को सिकंदर की तरफ आने का टाइम मिलेगा।
अब दूसरी तरफ यहाँ पर रहील और अलीना जब रेस्टोरेंट में गए तो रहील फ़र्रुख को देख लेता है जो काफ़ी खुश दिखाई दे रहा है। फ़र्रुख को देखकर तो एकदम से हैरान रह गया। रहील को लगा था कि फ़र्रुख जैसे ये शहर छोड़ गया, लेकिन फिर फ़ौरन से ही रेस्टोरेंट से वापस आ जाता है और आकर अपने माँ बाप को बताता है कि वो शहर नहीं छोड़ गया, इसी शहर में है। अब तो माँ बाप सर पीट कर रह गए कि अगर रुबाब ने उसे राब्ता कर लिया तो क्या बनेगा। बाप तो कहने लगा, मैंने कितने झूठ बोले अपनी बेटी का घर बसाने के लिए, अगर फिर से उसके साथ राब्ते में आ गई तो मैं तो कहीं का नहीं रहूँगा, मेरी तो इज्जत जनाजा निकल जाएगा, कैसे नज़रें मिलाऊंगा सबसे। अब तो शाइस्ता भी अपना खौफ जाहिर करते हुए कहने लगी, ये ना हो कि सब कुछ फिर से उस पर लौटाती फिरे, पागल हो चुकी है उसके पीछे, इसके अकाउंट्स पर नज़र रखें। अब यहाँ पर तो सभी सर पीट कर रह गए, लेकिन दूसरी तरफ फ़र्रुख के लिए देखा जाए तो घेरा तंग होता ही जा रहा है, क्योंकि साहिल को सिकंदर के ऑफिस में जॉब मिल गई। इसका मतलब है कि उसकी रुबाब से मुलाकात होने वाली है और वो रुबाब को फ़र्रुख के बारे में सब कुछ सच बताने वाला है। अगर रुबाब यकीन नहीं करेगी तो वो शैला को सामने लेकर आएगा, फ़र्रुख के बाप को सामने लेकर आएगा गवाही के तौर पर कि फ़र्रुख कितना बड़ा चीटर है। इस तरह से फ़र्रुख की जान तो फंस ही जाएगी और यूएसए वाली भी फ़र्रुख के हाथ तो नहीं आएगी। फ़र्रुख तो एंड में सिर्फ हाथ मलता ही दिखाई देगा।